वाव एक दम उपरफिट बना है बहुत ज़द टेस्टी लग रहे है चाई की साथ में हाई फ्रेंड्स वेलकूम टेस्टी ब्रेक्पास की रेसिपी है महराश्टन ट्रेडिशनल स्नैक्स की रेसिपी जो कि है घावन या फिर इसे आप अंबोई भी बोल सकते हैं सिप दो ची तब मजयदार हो टेस्टी लगती है तो चले स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स चले हम स्टार्ट करते घावन बनाना या फिर इसे आप अंबोई बोल सकते या तो तो हम यहां पर इंस्टन घावन बना रहें तो हमें यहां पे चाहिए एक कप राईस फ्रॉर चावल काटा औ और इसमें मैड करेंगे सौदनुसर नमप दा और फिर एक कप चावल के अटे के लिए हम देट गलस पानी कर यूज़ करेंगे तो यहां पर इसे हम थोड़ा मिक्स करेंगे पर फिर होदो थोड़ा पानी एड़ करके आच्छे से मिक्स करेंगे तो यहां पर हमें राइस के अठीके लंस नहीं बना ने है तो आफ़ Candice यहीं हमें एक स्मूध पेस्ट बनाने इसके आप च्छाहे तो राइस लेके रात में विज़तों कि उसे मिक्सर में पेस्ट भी कर सकते हैं उसके पे यहां पर देख सकते हैं अच्छे से चावल कटा मीक्स हो चुका है लम्स थोड़े भी नहीं दिख रहें और इसमें हम एड़ करेंगे और आधा ग्लस पानी जितना हम पपला करेंगे उतने अच्छे से जाली दर यह घावन बनेगा और सुबह में ब्रेकपास ने आप इसे खा सकते हैं बहुत ही जादा अच्छा लगता है तो यहां पर देख सकते हैं एकदम पर्फेक्ट बनाए तो फ्रेंड्स हमने यहां पर एक नॉल्स्टिक पैन लिया है आप चाहे तो बीड़ वाला भी पैन देता है वह भी ठीक वाला ले सकते हैं या तो फिर आपके पास नॉल्स्टिक ओ ले सकते हो और हमने यहां पर है फ्लेङम पर प्यान को अच्छे से गरम कर लिया है और हम अभी अहीं अवह पर हम ऋिप मैं को ऑईल लगते हैं रही मैं यहां पर के ब्रेश लगा रही हूं आपका तो आनियम से भी लगा सकते हो गाउने लोग आनियम से लगाते है ऐसे आप पैन के उपर तो यहां पे हमने अच्छे से बढ़ा लिया है अब हम इसके ऊपर डालेंगे हमारे बैटर तो हर टाइम बैटर डालते समय ऐसे हमें आच्छे से मिक्स करके लिए नए नहीं तो फिर लाटा नीचे रहता है और पानी ऊपर आ जाता है तो इस तरह से हमें मिक्स करके डालना है फिर कि अब कि यहां पर इसे अब हम ढ़के रखेंगे एक पाच मिट के लिए तो अच्छे से पक जाता है दो फ्रेंज यहां पर पाच मिन्ट हो चुके आप हम प्लेट निकल लेते तो यहां पर देख सकते अच्छे से पका है अब इसे हम फ्लिप करेंगे और यहां पर देख सकते साइड भी लूज हुआ है इसे भी हम एक दो मिल्ट के लिए पकाएंगे अच्छे से अब इसे हम फ्लिप करेंगे और एसे हम एक बरत्र में निकल लेते हैं यह तो हम फोल्ड करेंगे तो छिपक जाएगा दूसरा रहा हम जब ही करेंगे तब हम पहले वाले को फोल्ड करेंगे यह देखे एकदम पर्फेक्ट बनाई जाली तर और कितना सिंपल यह बनाना तो यहां पर हमें सेकेंड घावन डालते समय भी ऐसे अच्छे से निक्स करके लेना है और फिर पैन को हमें थोड़ा तेल लगाना है पैन के उपर डाल देते हैं भी अब इसे हम डख देते हैं सेम प्रोसेस कर ले तो यहां पर हम डख करने कर लेते हैं और इसे फिलिप करेंगे तो फ्रेंड्स हमारे यहां पे घावन डेडी है यहां बोड़ी तो हमने जो पहले वाला यह निकाला था उसको अभी हम फोल्ड करते हैं इस तरह से यह देखें कितने मास्त बना है और फिक दुसरा वाला निकाल लेते अभी इसी तरह हम बाकी के भी घावन बना लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पे हमारे घावन रेडी है गर्म गर्म यहां पर अमबोडी भी हमारी यहां पर रेडी है तो हमने इससे चाय कंटे चाय के साथ में सरृब किया है आप चाय तो चट्नि के साथ में या तो फीडिशावस के साथ में बच्चों को दे सकते हो और चाय के साथ में तो यह बहुत जाद एक दम परपिट बना है बहुत जद अब टेस्टी लग रहे है चाय की साथ में माशालला बने हमारे घावन अब ज़रूर ट्राय करें सिंपल रेसिपी तो फ्रेंड्स आप ये घावन चाय के साथ में एंजोई करें और आपकी कमेंट इसे कमेंट से बॉक्स में शेयर करें और अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें शेयर क करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल अबरा ना भूले फिर मिलते हैं और एक मज़तारे सिपीक साथ तब तो कि थेंक्यू बाबाए